Lex Consilium Foundation की तरफ से प्लेलिस्ट Inse Miliye में आज हम बातचीत कर रहे हैं निशीथ चतुर्वेदी से। इनका तीन डिकेड का शिपिंग में एक्टिव शिपिंग से ताल्लुक़ है। तो इस बातचीत में ध्यान रखेंगे हम कि जो हमारे नवयुवा शिपिंग में एक कैरियर बनाना चाहते हैं उनके लिए भी जानकारी दें। निशीथ जी, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि शिपिंग इंडस्ट्री में जो लोड कैरियर होते हैं उसमें क्या विभिन्न प्रकार के शिप होते हैं?
इस सवाल का जवाब देने से पहले एक बात कहना चाहूँगा कि दुनिया की शिपिंग इंडस्ट्री जो है वो 80 से 90 प्रतिशत ट्रेडिंग करती है।
जी।
अगर ये शिपिंग रुक जाती है फॉर बिकॉज ऑफ सम किसी वॉर की वजह से या किसी और कारण से, तो कई देश सरवाइव नहीं कर सकते, एक या दो दिन भी नहीं सरवाइव कर पाएंगे। ये शिपिंग इतना इम्पोर्टेंट है और भिन्न भिन्न प्रकार के जहाज़ होते हैं और भिन्न भिन्न प्रकार का ट्रेडिंग होता है। अ, जैसे कि टैंकर हो गए, बल्क कैरियर्स हो गए, रो रो शिप होते हैं, रोल ऑन रोल ऑफ जो कार कैरियर्स होते हैं। टैंकर में भी विभाजन है, तीन प्रकार के टैंकर हैं, जैसे केमिकल टैंकर हो गया, ऑयल टैंकर हो गया, गैस ऑयल टाइप हो गया। और इसके अलावा आपके पैसेंजर शिप्स होते हैं, उसका कार्गो है ह्यूमन बीइंग, इंसान। तो इस तरह से हमारे पास भिन्न भिन्न प्रकार के जहाज़ होते हैं और उसके भिन्न भिन्न प्रकार के एक्सपर्टीज़ और बाकी लोग होते हैं।
ठीक है। इससे आगे चलते हुए मेरा अगला सवाल ये है कि शिपिंग इंडस्ट्री में कैरियर की दृष्टि से अगर देखा जाए तो जॉब के लिए वहाँ पर क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या कोई प्रोफेशनल उनके पास नॉलेज होनी चाहिए?
जी। जी।
और तीसरी चीज़, क्या कोई फिजिकल पैरामीटर है हाइट का, आईसाइट का, इस तरह से?
जी। जी, अम, सबसे पहले तो फिज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स ये इस, इस फील्ड पे चाहिए होती है जो एजुकेशन बारहवीं तक हो। फिर अगर आपको इंजीनियर बनना है तो आपने अम, इंडिया में अपनी T S Rajendra for deck के लिए है, हमारा डी एम ई टी का कॉलेज है जो इंजीनियर्स प्रिपेयर करता है, जो कि एक चार साल की डिग्री के बराबर है, उसकी मान्यता उतनी है। बी मैकेनिकल भी लोग करके अपना प्री सी ट्रेनिंग करके फिर आगे बढ़ते हैं।
तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स का फील्ड होना चाहिए। और ये हैं अफसर के लिए जो डेक ऑफिसर्स या इंजीनियर्स बनना चाहते हैं। क्रू के लिए बारहवीं पास के बाद में उनके अपने डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं जो इस फील्ड से रिलेटेड होते हैं।
कुछ डिप्लोमा आप बता सकते हैं कि क्या स्किल के हिसाब से?
अब जैसे वेल्डर हैं तो वो वेल्डिंग के एक्सपर्ट होंगे, उनने वहाँ से क्ला, क्लासिफिकेशन सोसाइटी का अप्रूव्ड वेल्डिंग कोर्स किया होगा।
जी। जी।
जो अक्सर मैंने इन भारत देश से ज़्यादातर यूपी और बिहार से देखे हैं अक्सर।
जी।
काफ़ी वेल्डर्स आते हैं। और इसके अलावा हमारे जैसे बी, मैं खुद बी मैकेनिकल था और आ, मैंने उसके बाद में अप्लाइड रिसर्च इंटरनेशनल से मैंने वहाँ ट्रेनिंग की।
जी।
आ, ये सन उन्नीस सौ छियानवे का था से सतानवे। और उसके बाद में मुझे पहला जहाज़ एज ए बतौर कैडेट मिला जूनियर इंजीनियर का।
जी।
तो ये इस तरह से मैं इंजीनियरिंग सेक्शन में गया था।
डेक साइड में?
डेक साइड से आप बारहवीं के बाद में वही प्री सी ट्रेनिंग करते हैं, कॉलेज जाते हैं, चार साल की डिग्री होती है एक तरह से, और आपको ग्रेजुएट दिया।
जी। जी। जी।
अब अब हाँ, मेरे ज़माने में ग्रेजुएशन नहीं था, लेकिन अब आजकल ग्रेजुएशन दिया जाता है, मान्यता दी गई है, जो डेक साइड पे अफसर अपनी पढ़ाई करते हैं नॉटिकल साइंस को लेकर।
तो जैसा आपने बताया कि डेक साइड के लिए भी कम से कम ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ाई ज़रूरी है, उसका सर्टिफिकेट with physics, chemistry, मैथमेटिक्स, और फिर चार वर्ष की ट्रेनिंग दी जाती है और उसमें जहाज़ पर भी भेजा जाता है।
फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स जी, उसमें जहाज़ पे भी भेजा जाता है।
और ये तो हो गया एजुकेशनल और या उनकी टेक्निकल क्वालिफिकेशन। क्या कोई फिजिकल पैरामीटर्स भी हैं?
फिजिकल पैरामीटर्स इतने स्ट्रिक्ट नहीं हैं हमारी फ़ौज की तरह से, तो नहीं, खास फिजिकल ऐसे नहीं है कि हाइट कोई रेस्ट्रिक्शन ऐसा नहीं है।
जी। तो कुछ नहीं है, हाइट या वगैरह कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है।
आप अगर इंसान काबिलियत है और उसमें अच्छा क्षमता है तो ट्रेनिंग दी जाती है, फिज़िकल ट्रेनिंग भी होती है।
तो जी। जी।
एंड हमारे इंस्ट्रक्टर्स एक्स नेवी के थे, आफ्टर रिटायरमेंट वो उन्होंने हम लोगों को ट्रेनिंग दी थी।
जी। तो थैंक यू. यहाँ पर ये हमारा पहला वीडियो समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे निशीथ चतुर्वेदी से शिपिंग लाइन में और कैरियर संबंधी। धन्यवाद।